Hello everyone, welcome back to another video. और आपका आज की वीडियो में और आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं उसका टाइटल है,
स्वागत है। कोरोना वायरस की वजह से पूरी दुनिया recession में जाएगी, ओनली इंडिया और China will be safe, say U N.
तो चलिए पहले देख लेते हैं वीडियो और फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या फैक्ट्स जो उनसे इसमें डिस्कस किए गए हैं। लेकिन उससे पहले
इस वीडियो का, इस चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा आपको हमारे दूसरे चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करें।
और इसके अलावा हमारे दूसरे चैनल पर जाकर हमारे व्लॉग्स देखें, नए व्लॉग्स आने वाले हैं। और अब हम देखते हैं video. So let's start the video.
Hello और welcome to study I Q. आज से पैंतालीस दिन पहले मैंने ये वीडियो अपलोड करी थी कि कोरोना वायरस से एक आर्थिक संकट आ सकता है। उस वीडियो के बाद से आपने देखा है कि ग्लोबली काफी कुछ चेंजेस आ चुके हैं, दुनिया भर में स्टॉक मार्केट्स क्रैश कर चुकी हैं और अब international monetary fund I M F ये ऑफिशियली कह चुका है कि दुनिया इस वक्त recession में है। यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है, I M F world is now in recession. अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, बिना गूगल किए इसका आंसर करना in the comment section below.
Hmm
I M F के जो हेडक्वार्टर्स हैं ये आपको कहां पर मिलेंगे, वॉशिंगटन या फिर न्यूयॉर्क में? Now likes मैं देखता हूं काफी बार वीडियो पे तीस हजार लाइक्स, चालीस पचास हजार लाइक्स पहुंच जाते हैं। कमेंट्स आप आलमोस्ट आते ही रखते हैं, तो पार्टिसिपेट करिए, answer the question.
<laughs> मैं वाशिंगटन, आप न्यूयॉर्क।
Now Covid nineteen pandemic की वजह से दुनिया आज के समय recession में आ चुकी है, आर्थिक मंदी शुरू हो चुकी है। मगर I am F ने यहाँ पर एक और डरावनी बात यह बोली है कि पिछली बार जब दुनिया ने एक आर्थिक मंदी देखी थी दो हज़ार नौ में, इस बार की आर्थिक मंदी उससे भी ज्यादा खराब होने वाली है। It is clear that we have entered a recession, it will be worse than the one in two thousand nine. Now ये जो न्यूज है ये दो तीन दिन पुरानी है। अब इस न्यूज पे एक और डेवलपमेंट हुई है, यू एन की एक रिपोर्ट आई है, उसमें ये ये कह रहे हैं कि वर्ल्ड economy बिल्कुल recession में जा चुकी है, मगर दो देश हैं जो इस recession से शायद बच जाएं। वो दो देश हैं इंडिया और चाइना। अब जब मैं कहता हूं बच जाएं तो इस रिपोर्ट में ये नहीं लिखा कि इन कंट्रीज को कोई नुकसान नहीं होगा।
हम्म
ऑब्वियसली इनके जो मेगा प्रोजेक्ट्स थे ये डिलेड हो जाएंगे, कई जो हमारे लॉन्ग टर्म प्लान्स थे वो दो तीन चार पांच साल आगे खिसक सकते हैं, मगर ओवरऑल दुनिया को जितना
उतना नुकसान नहीं होगा।
हम्म
नुकसान होगा उसके कंपैरेटिवली काफी कम नुकसान होने वाला है इंडिया और चाइना को। और बाय the way ये जो रिपोर्ट है ये यू एन की है, U N conference on trade and development. Report का नाम है the Covid nineteen shock to the developing countries towards a whatever it takes programme for the two thirds of world's population being left behind. अब इस रिपोर्ट में प्राइमरली इन्होंने ये बताया है कि अब दुनिया को इकट्ठा आने की जरूरत है। कोविड नाइनटीन की वजह से जितने लोग मरेंगे, लोग सफर करेंगे, वो सब अपनी जगह है, वो तो एक ट्रेजेडी है, उसके बारे में हम जितना बोले कम है।
मगर कभी ना कभी जब कोविड नाइनटीन काबू में आएगा, इसके केसेस कम होंगे, तो उसके बाद एक बड़ा संकट हमारे सामने ये होगा, इकोनॉमिक recession. उसमें सबसे ज्यादा लॉस होगा डेवलपिंग कंट्रीज को। ऑफ कोर्स यहाँ पे इंडिया और चाइना एक एक्सेप्शन है। अब जब हम कहते हैं डेवलपिंग कंट्रीज तो लॉस कैसे होगा, इसका एक एग्जाम्पल आपके सामने पाकिस्तान। पाकिस्तान में बताया जा रहा है कि जो इनके पॉवर्टी लेवल्स हैं ये बढ़ सकते हैं। अभी के लिए पाकिस्तान में बिलो पॉवर्टी लाइन करीब साठ मिलियन लोग हैं। ये जो संख्या है ये डबल हो सकती है आने वाले कुछ सालों में, एक सौ पच्चीस मिलियन हो सकते हैं अगर कोविड नाइनटीन इसी तरीके से इकोनॉमिक इंपैक्ट दुनिया भर में दिखाता रहा, जो लग रहा है कि दिखाई देगा।
Oh my God,
और ये स्टेटमेंट मेरी स्टेटमेंट नहीं है, ये पाकिस्तान में जो डेप्यूटी चेयरमैन है of planning commission Mohammad Khan साहब, इन्होंने ये बात बोली है रिसेंटली। और यहाँ पे आप देख पाएंगे इस पर आर्टिकल भी है, economic fallout of COVID nineteen in Pakistan, people under poverty line may double to one twenty five million. और पाकिस्तान का मैंने आपको सिर्फ एग्जांपल दिया है, similar situation Bangladesh, Myanmar, various और कंट्रीज, अफ्रीकन देश, साउथ अमेरिकन देश, जो देश मेजर आर्थिक शक्तियां नहीं है, वहां पर तो इसका बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट दिखेगा।
जितने भी नेबर कंट्री में।
अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह होगा कि कोविड नाइनटीन से इतना ज्यादा इकोनॉमिक इंपैक्ट कैसे दिखेगा? Well, in very simple words मैं आपको ये बता दूं, पूरी दुनिया इस वक्त लॉकडाउन में है, ऑलमोस्ट पूरी दुनिया आज के समय लॉकडाउन में है। चाइना और कुछ और जो कंट्रीज हैं जो भर चुकी है फ्रॉम कोविड नाइनटीन, वो आज के समय लॉकडाउन में नहीं है। आप यू के को देखो, यूनाइटेड किंगडम ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि छह महीने तक ये लॉकडाउन रखेंगे, सिक्स मंथ्स।
ओ,
यू एस का लॉकडाउन हमको पता नहीं है कब खत्म होगा। इनके प्रेसिडेंट ने कहा है कि हमारे देश में एक लाख मौतें हो सकती है। यूरोप में आप देख रहे हो हालत काफी खराब है। तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं मेजर जो इकोनॉमीज है सारी आज के समय लॉकडाउन में है, कोई प्रोडक्शन नहीं हो रही, कोई कार्स की मैन्युफैक्चरिंग, इकोनॉमिक एक्टिविटी, मार्केट्स बंद हैं, लोग काम पे नहीं जा रहे, लोग अर्न नहीं कर रहे।
सब कुछ बंद हो गया,
ये एक बहुत ही बुरा साइन है फॉर वर्ल्ड economy. अब देखो, सिंस बहुत सारी कंट्रीज लॉकडाउन में रहेंगी तो उसके रिस्पॉन्स में क्या हुआ कि पूरे दो हज़ार बीस साल में जो मेजर बिजनेसेस हैं, मीडियम बिजनेसेस, जो माइक्रो बिजनेसेस हैं, हर जगह जो कंपनीज हैं उनके रिजल्ट बहुत ज़्यादा खराब आएंगे। वो पोस्ट करने वाली है लॉसेस या फिर बहुत ही ज़्यादा कम प्रॉफिट। सो इसका रिजल्ट क्या होगा? मास अनएम्प्लॉयमेंट। कंपनीज कहेगी कि हमने कमाए नहीं है इस साल, तो हमारी कुछ सेल ही नहीं हुई, कुछ
जॉब अपॉर्चुनिटीज ही नहीं होंगी।
हम्म
हमने कमाया ही नहीं है, तो हम एम्प्लॉयज को नौकरी में कैसे रखेंगे? ये पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम ये होगी कि देखो दुनिया भर में जो बैंक्स हैं वो वेरियस बिजनेसेस को लोन देते हैं और वहीं से बैंक्स की मेजर कमाई होती है। अब आप मान के चलो यू एस, यूरोप में मेजर बिजनेस हाउसेज अपने हाथ खड़े कर देंगे और कहेंगे कि हमारे पास पैसा नहीं है, हम बैंक की किश्त भी पे नहीं कर पाएंगे। उससे इंटरनेशनली ग्लोबली जो भी मेजर बैंक्स हैं वहां पर उनके जो एन पी एस हैं इसमें आपको राइज दिखेगा। ये भी पॉसिबिलिटी है कि कुछ बैंक्स यूरोप या फिर यू एस ए में दिवालिया घोषित हो जाए। It is a possibility of course unless सरकार उनको बचा नहीं लेती, तो ये भी एक बहुत ही बड़ा डेंजर है। फिर देखो एक और डेंजर ये भी है, कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़े, लोगों का रोजगार जाएगा। और अभी भी जो लोग लॉकडाउन में हैं, चाहे उनके पास नौकरी है, उनकी नौकरी इंटैक्ट है, वो कुछ कमा नहीं रहे, तो जब ये लॉकडाउन खत्म होगा तो उनको जो अपनी मान लो होम लोन की इंस्टॉलमेंट्स पे करनी है या फिर और किसी लोन की इंस्टॉलमेंट्स पे करनी है, वो इंस्टॉलमेंट्स वो कैसे पे करेंगे? और अगर मान लो यू एस या फिर यूरोप में लोग अपनी जो मॉर्गेज है उसकी इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर पाते, तो वापस इससे दो हज़ार आठ नौ में जो हुआ था home loan crisis, mortgage crisis, वो सामने आ सकता है। अब हालांकि यू एस इससे निपटने के लिए कुछ कर रहा है। रिसेंटली आपने सुना होगा यू एस ए ने एक बिल पास किया है जिसमें ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स वो पंप इन करेंगे यू एस economy में। उस बिल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि हर एक यू एस नागरिक जो अठारह साल से ऊपर है, जो काम कर रहा है आज के समय, टैक्स पेइंग सिटीजन है, उसको बारह सौ डॉलर्स का एक चेक मिलेगा, मतलब कि
हम्म हाँ, ये
ये मैंने सुना था।
बैंक अकाउंट में सीधा इंडियन रुपीस में लगभग आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट नाइन्टी थाउजेंड रुपीस उनके बैंक में ये डाल देंगे।
मैंने भी सुना।
अब ये जो अमाउंट है हम इंडियंस के पर्सपेक्टिव से काफी बड़ा होगा कि नाइन्टी थाउजेंड रुपीस हर एक नागरिक के बैंक अकाउंट में, मतलब कि कोई मैरिड कपल है तो वहां पर तो उनको दोनों के अकाउंट में वन लाख एटी थाउजेंड पहुंच जाएंगे, तो बहुत सारा पैसा है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मगर आपको सोचना होगा यू एस में इन्फ्लेशन रेट, उनके यहाँ जो एक्सपेंडिचर है वो भी काफी ज्यादा है।
ज्यादा है।
यू एस ए में जो एवरेज सैलरी है उनकी गवर्नमेंट के हिसाब से ये फिफ्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स है एनुअली, मतलब पूरा साल ये इतना कमा लेते हैं फिफ्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स। तो उसके हिसाब से महीने में आप अगर बारह सौ डॉलर्स दे रहे हो तो ये क्या है, इससे ज्यादा वो अपने कुछ लोन की किश्तें या फिर कुछ और जो उनको पेमेंट्स करनी है वो नहीं कर पाएंगे।
हम्म कुछ भी नहीं,
अब इसके आगे एक और डेंजर ये है कि एक्सपोर्ट ओवरऑल कम हो जाएंगे। एक्सपोर्ट कैसे कम होंगे? अब मान लो एक बहुत ही सिंपल आपको एग्जांपल दे रहा हूं। मान लो कनाडा में ये लोग प्लास्टिक को मैन्युफैक्चर करते हैं, रॉ प्लास्टिक। उसके बाद ये प्लास्टिक जाता है आइसलैंड में, आइसलैंड में ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और ये बनाते हैं खिलौने, और ये फिर खिलौने बेचते हैं रशिया को। सो रशिया में तो आज के समय लॉकडाउन है, और ये लॉकडाउन अगर मान लो लंबा चलता है और यहाँ पर कई लोगों की जेब में जो पैसा है चला जाता है, बिजनेसेस फेल हो जाते हैं, लोगों की नौकरियां जाती हैं, तो लोग खिलौने कम खरीदेंगे, तो उससे आइसलैंड में जो मैन्युफैक्चरिंग है टॉयज की ये कम होगी, और कनाडा में जो रॉ प्लास्टिक ये बना रहे हैं ये भी कम बनाएंगे क्योंकि ऑब्वियसली इनको कोई फायदा आगे दिख नहीं रहा। तो
हम्म
जरूरत ही नहीं है।
इससे वर्ल्ड में जो एक्सपोर्ट है, जो इम्पोर्ट्स हैं, ये भी काफी हद तक कम होंगे, जो अगेन एक recession की तरफ हमको ले जाएगा। देखो recession का कोई फॉर्मूला नहीं होता। I am F या फिर वर्ल्ड बैंक ने ये नहीं कह रखा कि ऐसा हो गया तो इसको हम recession मानेंगे। I am F और वर्ल्ड बैंक ये कहते हैं कि अगर कई महीनों तक हमको दिख रहा है कि ग्लोबल अर्निंग्स कम होगी, बिजनेसेस की अर्निंग्स कम होगी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, उनके कुछ मापदंड होते हैं, अगर ये रेगुलरली हमको दिखता है काफी महीनों तक, तो उसको वो कह सकते हैं एक recession. recession से एक और बड़ा शब्द होता है डिप्रेशन। अगर recession भी बहुत ही ज्यादा मॉन्यूमेंटल रूप में आ जाए तो उसको हम कहेंगे डिप्रेशन।
सही बात है।
उम्मीद यह है कि यहाँ पर जो भी ये प्रॉब्लम है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ये recession तक ही सीमित रहे, ये एक डिप्रेशन ना बन जाए।
हाँ जी।
नाउ अब हम बात करते हैं इंडिया और चाइना की इन पर्टिकुलर। देखिए चाइना के पास काफी ऑप्शंस है। पहली बात तो ये है, मिराकुलसली वहां पर बीजिंग और शंघाई में कुछ हुआ ही नहीं है, वहां पे लॉकडाउन हुआ ही नहीं। वहां पे जो उनकी हुबेई प्रोविंस थी उसको उन्होंने लॉकडाउन किया और फिर वो बता रहे हैं कि हमारे यहाँ बस तीन हजार लोग मरे, अस्सी हजार केसेस आए, जो उनकी ऑफिशियल फिगर्स है अगर आप मान के चलो उसको।
हम्म।
तो चाइना में लॉकडाउन कुछ इतना ज्यादा हुआ है नहीं और वहां पे मैन्युफैक्चरिंग को वापस स्पीड अप कर रहे हैं। और अगर मान लीजिए ग्लोबली जो कंजम्पशन है वो कम होती है, लोग खरीदते कम है, उसकी वजह से अगर मान लो चाइनीज बिजनेसेस कुछ बंद होते हैं, उनके बैंक्स के एन पी ए बढ़ते हैं, तो चाइनीज गवर्नमेंट उसको आसानी से हैंडल कर सकती है, क्योंकि चाइना के पास बहुत सारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं। टोटल फॉरेक्स रिजर्व चाइना के पास तीन ट्रिलियन डॉलर से भी ऊपर है। जितनी इंडिया की टोटल economy नहीं है उतना चाइना के पास फॉरेक्स रिजर्व पड़ा हुआ है।
जी।
तो चाइना को लेकर मैं बिल्कुल चिंतित नहीं हूं, बुरे से बुरी हालत भी आराम से मैनेज कर लेंगे, इनके पास जेब में काफी पैसा है, so they can handle it. India की अगर हम बात करें तो देखिए इंडिया में पहली बात तो अभी कोविड नाइनटीन कंट्रोल में आया नहीं है। अगर हम कहते हैं कि इंडिया को recession से इतना नुकसान नहीं होगा, तो यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा इफ लगा के हम ये चल रहे हैं कि हमारे यहाँ कोविड नाइनटीन का कम्युनिटी स्प्रेड ना हो जाए। जो हम यू एस में देख रहे हैं कि बहुत सारे नंबर्स आ रहे हैं, कई हजारों लोगों की मौतें हैं, इटली में जो आप देख रहे हो, अगर ऐसी पिक्चर इंडिया में आ गई फिर तो इंडिया ऑब्वियसली यहाँ पर बुरी तरीके से इम्पैक्ट होगा। तो यहाँ पे बहुत बड़ा इफ ये है कि कोविड नाइनटीन इंडिया में कंट्रोल में रहे। तो दुनिया भर में अगर मान लो कंट्री ज्यादा परचेज नहीं कर रही तो उसका इम्पैक्ट इंडिया पे लिमिटेड होगा, क्योंकि हम लोग एक्सपोर्ट पर डिपेंड इतना करते नहीं है। आपको ये पता होगा पिछले कुछ चार पांच साल में जो एक्सपोर्ट्स का कंट्रीब्यूशन है टू our G D P, ये एक्चुअली आज के समय सिर्फ ग्यारह परसेंट रह गया है। ये दो हज़ार चौदह पंद्रह में पंद्रह परसेंट था, फिर आपको पता होगा पिछले चार पांच साल में हमारे एक्सपोर्ट्स गिरे हैं, हम इतना एक्सपोर्ट कर नहीं रहे, तो उसकी वजह से एक्सपोर्ट का कंट्रीब्यूशन हमारी जी डी पी में वैसे ही कम है, तो उससे इतनी नौकरियां इंडिया में जाएगी नहीं। मेन खतरा ये है कि अभी के लिए लोग घर में बंद है, बाहर जा नहीं रहे। अगर ये जो लॉकडाउन है ये थोड़ा सा एक्सटेंड हो गया, अभी उसके चांसेस कम लग रहे हैं, सरकार ने कहा है कि जो लॉकडाउन है सिर्फ इक्कीस दिन का रहेगा, मगर मान के चलो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि ये कोविड नाइनटीन कंट्रोल में नहीं आया और ये लॉकडाउन एक्सटेंड करना पड़ा तीन महीने या फिर, तब तो देखिए बिजनेसेस अर्न नहीं कर पाएंगे, लोगों के पास पैसा नहीं होगा। सरकार को लिटरली जैसे यू एस में वो कर रहे हैं, लोगों के बैंक अकाउंट में पैसे डालने होंगे तभी लोग सर्वाइव कर पाएंगे। ऑलरेडी हमने कुछ पैसे डाले हैं मगर ये बहुत ही छोटे स्केल पर हुआ है। अगर वैसी स्थिति आती है तो इंडिया को भी अपने जो फॉरेक्स रिजर्व है, हमारे यहाँ जो फॉरेक्स रिजर्व है, इसको हमें यूज करना होगा। मगर ओवरऑल चाहे कुछ भी हो, चाहे इक्कीस दिन बाद भी जो लॉकडाउन है खत्म हो जाए, हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस फाइनेंशियल ईयर में ये पाँच परसेंट से कम रहने वाली है। ये मूडीज और फिच रेटिंग एजेंसीज दोनों कह चुकी हैं। तो हमारे यहाँ देखो प्रॉब्लम तो आएगी, नौकरियां कम होंगी, हो सकता है कि कुछ बिजनेसेस को सरकार की हेल्प भी चाहिए हो और कुछ बैंक्स को हेल्प चाहिए हो, रिकैपिटलाइजेशन फिर से करनी पड़े और सरकार को और स्कीम्स लानी पड़े जिससे लोगों के हाथ में पैसा आए। मगर ओवरऑल इंडिया इस प्रॉब्लम को झेल लेगा अगर कोविड नाइनटीन कंट्रोल में रहा। सो, ये था एनालिसिस इस पूरे टॉपिक का। उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आप लोगों को जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.
अगर मैं बात करूँ कोरोना वायरस की तो नो डाउट कोरोना वायरस जो है इस टाइम दुनिया को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है और जैसे अभी हालात चल रहे हैं, जितने लोग मर रहे हैं और आगे से मज़ीद अफेक्टेड लोग हज़ारों के हिसाब से डेली के केसेस आ रहे हैं, तो आने वाले टाइम में जो है मज़ीद इसके बुरे हालात लग रहे हैं। लेकिन अगर इकॉनमीज़ की बात करें तो यहाँ पर भी कोई शक नहीं कि दुनिया में जितने भी मुल्क हैं उनकी इकॉनमीज़ बहुत बुरी तरह मुतासिर हो रही हैं। अगर ख़ास तौर पर बात करें अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ की, जिनमें पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान इस टाइप के मुल्क आते हैं, उनके तो नो डाउट बुरे हालात होंगे।
वैसे मैं सीरियसली बता रही हूँ, मैं तो वीडियो देख कर ना थोड़ी परेशान हुई हूँ। मतलब Moazzam को भी मैंने ये बात बोली, मैंने कहा मुझे तो टेंशन हो गई ये सारा सुन के। टेंशन इस चीज़ की क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान की economy जो सी है वो इतनी ज़्यादा क्राइसिस में है और कोरोना वायरस की वजह से जो पूरी दुनिया के हालात हो रहे हैं, अगर किसी एक जो डेवलप्ड नेशन है अगर उनके मुल्क में एक परसेंट जो सा चेंज आता है उनकी economy में, तो हमारे मुल्क में कोई तीन चार परसेंट जो सा वो चेंज आना शुरू हो जाता है।
हम्म बिल्कुल।
तो जैसे कि वीडियो में भी बताया कि पॉवर्टी लाइन जो सी वो डबल हो जाएगी। तो बीइंग अ पाकिस्तानी ऑनेस्टली मुझे बहुत एक टेंशन हो रही है। और बाकी उन्होंने जिस तरीके से बताया कि चाइना और इंडिया सेफ रहेंगे और उनकी उन्होंने रीज़न भी बताई, तो मतलब बहुत अच्छा है कि क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों को देखने को मिल रहा था कि जो इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा उसका ग्राफ economy में काफ़ी अच्छे तरीके से ऊपर जा रहा था।
हम्म हम्म
और अगर कुछ इस तरीके से उन्होंने बोला कि लाइक you know अगर प्रॉब्लम हुई भी, जैसे कि अगर थ्री मंथ्स का लॉकडाउन होता है तो प्रॉब्लम आएगी, अदरवाइज अगर ट्वेंटी वन डेज में ख़त्म हो जाता है लॉकडाउन तो उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी।
हम्म
और उसके अलावा जो वर्ल्ड recession की तरफ ये जा रहा है उसके क्या ड्रॉबैक्स पूरी दुनिया को देखने पड़ेंगे।
बिल्कुल।
सीरियसली मेरा तो दिल कर रहा है कि ये जिसकी वजह से कोरोना वायरस हुआ है ना, अल्लाह उसको पूछे।
सही बात है, नो डाउट।
हाँ
देखें, अगर जहाँ तक हमें लगता है, मुझे जहाँ तक लगता है कोरोना वायरस जो है वो जानबूझ के जो है लीक आउट किया गया है। तो मैं कभी कभी इनसे बात करता हूँ कि जिस शख्स ने किया है या जिसकी वजह से हुआ है उसके जहन में पता नहीं क्या चीज़ होगी, उससे मिस्टेक से हो गया होगा या पता नहीं किस वजह से हुआ।
यार, कौन सी मिस्टेक इतनी दुनिया को उसने मार दिया, और मतलब प्लानिंग के तहत भी है, जैसे भी है ना, मतलब जो भी है, मतलब जैसे भी रूमर्स हम लोगों को सुनने को मिलती है, मैं कहती हूँ कि ना पता नहीं कैसा इंसान था या कैसे वो लोग थे जिन लोगों ने ये प्लानिंग की है, जो भी या बाय चांस भी हुआ तो लोगों को एहतियात करनी चाहिए थी। एक तो देखो इंसानियत का इतना नुकसान हुआ, फिर उसके बाद ये चला भी जाएगा तो पूरी दुनिया का फिर economy के लिहाज से कितना नुकसान है।
अगर अगर यहाँ पे देखा जाए तो जहाँ तक पता नहीं मैं सही हूँ कि गलत हूँ, अगर कोरोना वायरस जाने के बाद जो है प्लानिंग अच्छी हो, यानी कि जितने भी मुल्क हैं वो अगर एक बेंच पे बैठ जाएं और अगर करना चाहें तो मेरा ख्याल है जल्द recession भी जा सकता है।
हम्म हम्म और मौसम मुझे भी, हाँ,
लेकिन नो डाउट यहाँ पे इख्तलाफात बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा मसले मसाइल भी आ जाते हैं।
और हर कंट्री को ये होगा कि हम सबसे पहले आगे हों, हम बेहतर हों, तो वो चीज़ें भी होगी, तो इतना कोई अच्छा नहीं सोचता।
बिल्कुल।
तो बेहतर ये है कि उसके लिए सबसे पहले मैं ये बात बोलती हूँ कि अगर जैसे हमारे कंट्री की मैं बात करूँगी कि अगर शुरू में पहले ही इनकी economy थोड़ी बेहतर होती ना तो चलो थोड़ा सा फ़र्क पड़ भी जाता तो इतनी प्रॉब्लम नहीं आती।
हम्म।
लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो ऑलरेडी, जैसे कि उन्होंने बताया भी कि जो अफ्रीका के कंट्रीज़ हैं, फिर बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान, हाँ
एशियन, बेसिकली एशियन, साउथ अमेरिका और जो है अफ्रीकन कंट्रीज, इन पे इम्पैक्ट पड़ेगा।
हम्म क्योंकि देखो अगर हम एशिया की बात करें तो पहले भी इंडिया जो है वो मतलब काफ़ी ज़्यादा उभर के आ रहा था economy वाइज, तो इसलिए इंडिया की तो हम बात करते नहीं है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा, मुझे अभी भी ये लगता है कि सेव है, क्योंकि उनकी जो जिस तरीके से वीडियो में बताया है कि एक्सपोर्ट्स भी इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करती।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
लेकिन हमारी कंट्री की मैं बात करूँ, अभी हम सब लोग कहेंगे ईमान को बस अपनी कंट्री की टेंशन पड़ गई है।
तो नो डाउट हम यहाँ पे रहते हैं, हमें अपनी भी टेंशन होगी।
<laughs> वाकई टेंशन, हाँ कि
इस टाइम अगर बात करें ना तो recession खाली पाकिस्तान में नहीं आना, recession पूरी दुनिया में आना है। तो पूरी दुनिया के हालात ख़राब होने वाले हैं। हमारे तो ऐसे यही है कि जल्द से जल्द ये ख़त्म हो, अगर इसकी कोई वैक्सीन है तो वो जल्दी से मार्केट में आए ताकि लोग जो हैं वो दोबारा से अपनी ज़िंदगियों की तरफ वापस आ सकें।
हाँ,
वरना अभी मार्केट्स बंद हैं, खाना पीना बंद है, लोग घरों में बैठ गए हैं, तो सब कुछ बंद है।
सब कुछ ही बंद है।
तो
और मैं ये बात बोलना चाहूँगी कि सीरियसली चाहे मैं जितनी मर्जी भी टेंशन में आ गई हूँ, लेकिन मैं थोड़ी देर तक नॉर्मल हो जाऊँगी। बट फिर वही बात है कि हमें इस recession को recession ही रखना, डिप्रेशन नहीं रखना, क्योंकि recession को फिर भी ठीक किया जा सकता है।
बिल्कुल।
डिप्रेशन में जब आप चले जाएं, क्योंकि वाकई में ऐसा होगा कि बहुत सारे बिजनेस जो उनसे हैं वो बंद होंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी कम होंगी, लोगों के पास पैसा नहीं होगा, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ेगा।
हम्म
लेकिन गवर्नमेंट के पास भी इतना पैसा होना चाहिए, वो कहीं से अर्न करेगी, कहीं से उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, इन्वेस्टमेंट होगी तो सारे सिस्टम चलेंगे।
बिल्कुल।
बट ये सारा एक साइकिल है जो कि अगर कहीं पर भी ब्रेक होता है तो उसका इफेक्ट हम सब लोगों पर होगा।
बिल्कुल।
तो बस अब कोशिश ये करनी है कि हम लोगों को और हिम्मत दिखानी है ताकि हम अभी ये जो एक डिज़ास्टर ही है, और क्या मैं बोलूँ इसको कि मतलब जो भी वायरस है मैंने लाइफ में पहली दफ़ा देखा है, हाँ मतलब बहुत बुरा है, नहीं आना चाहिए था ये, लेकिन चलो आ गया, अब इसका इसको हम सामना भी कर रहे हैं और करना भी पड़ेगा।
नेचुरल डिजास्टर है ना, बिल्कुल।
तो बस ये कि हिम्मत करेंगे, कोशिश करेंगे कि आने वाला टाइम फिर अच्छा बना सके। जैसे कि उन्होंने बताया कि two thousand nineteen two thousand nine में recession आया था और अब टू थाउजेंड ट्वेंटी में, मुझे वैसे सीरियसली वैसे एक बात बोलूँ, जब कोरोना वायरस ये स्टार्ट हुआ था ना सारा, तो मुझे लगता था ट्वेंटी ट्वेंटी में ना ये बहुत बुरा चलने वाला है।
हम्म कठिन ही रहने वाला ये साल, दिक्कतों भरा।
हाँ वाकई में, क्योंकि नजर आ रहा था कि ये साल बहुत मुश्किल से गुजरने वाला, लेकिन खैर दुआ करते हैं।
चलें वेल हम हाँ बिल्कुल दुआ करते हैं कि सब कुछ ठीक रहे और आगे जाके सब कुछ ठीक भी हो जाए।
हम्म
तो इसी के साथ अब हमें दें इजाज़त, हमारी वीडियोस को करें लाइक, हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और हमारी वीडियोस को करें शेयर और हमें रखें अपनी दुआओं में याद।
and keep us in your prayers.
Till then good bye.
Goodbye.